फिल्म जो है वो एक गांव की कहानी पे आधारित है। पवन जी चूँकि हमारे एक भोजपुरी के बहुत बड़े सिंगर हैं, साथ ही साथ एक अच्छे परफॉर्मर हैं, अच्छे हीरो हैं, तो उनको लेकर के जो सिनेमा बना रहा हूँ मज़ा भी आ रहा है और लोगों को पसंद भी आएगी। जिनके साथ भी काम किया हूँ, चाहे दिनेश जी हों, खेसारी जी हों या चिंटू जी हों, उनमें से अगर कंपेयर करूँ तो किसी तरीके से भी, भी मुझे पवन जी के साथ काम करते हुए ना कोई अनकम्फर्ट हुआ।
आपने बचपन में ही सोचा था डायरेक्टर बनूंगा या कुछ और बनना था?
इंजीनियर बनने की, आईआईटी करने का सोचा था, बहुत अच्छे मार्क्स से पास भी हुए।
हम्म, हम्म,
फिर मुंबई में आकर के और ग्रेजुएशन की पढ़ाई करनी चालू की। फिर यहाँ पे आए तो एक गुरुजी मिले, उनसे मैंने गाने का संगीत संगीत का शिक्षा लेना चालू किया। गाने गाते गाते एक दिन एक दोस्त के थ्रू अपॉर्चुनिटी मिल गई, एक संतोष मिश्रा करके हैं, वो भोजपुरी में कहानियाँ लिखते हैं, अब डायरेक्टर भी हैं वो। तो उन्होंने और ये अपॉर्चुनिटी दिया कि एक म्यूज़िक करना है ऐसा ऐसा, तो मेरे पास कुछ गाने थे, मैंने वो गाने सुना दिए और ईश्वर की कृपा और सबका आशीर्वाद ऐसे मिला कि वो फिल्म म्यूजिकली बहुत बड़ी हिट हो गई।
ओके।
वो फिल्म का नाम था निरहुआ रिक्शा वाला।
ओह, मुस्कुराइए आप लखनऊ में। लखनऊ के बारे में जो है ये चीज़ बड़ी मशहूर है और सिनेमा जो है वो कहीं ना कहीं आपको वजह देता है मुस्कुराने का। और मेरे साथ रजनीश मिश्रा हैं जो भोजपुरी फिल्मों के बड़े डायरेक्टर हैं और लगभग सबके साथ बहुत बड़ी-बड़ी फिल्में बना चुकी हैं। तो भोजपुरी सिनेमा पे आज बात करते हैं, क्या दिक्कतें हैं, क्या अच्छा किया जा सकता है, क्या बुरा किया जा सकता है। सर क्या हाल चाल है आपके? सबसे पहले
बहुत बढ़िया, और आपके सारे दर्शकों को मैं प्रणाम करता हूँ। पहले सबको प्रणाम, बहुत बहुत नमस्कार।
हम अयोध्या में मिले थे इनकी फिल्म के सेट पे, तो बाई चांस बहुत बिजी थे तो हमारा इंटरव्यू हो नहीं पाया था।
हाँ,
फिर हम मुंबई में मिले, नहीं हो पाया, अच्छे से नहीं हो पाया। अब जाके जो है नवाबों के शहर लखनऊ में हमें मौका मिला है फुर्सत से बातचीत करने का। सर यहाँ क्या शूट चल रहा है?
और यहाँ एक फिल्म कर रहे हैं हम Sooryavansham, और पवन जी, Pawan Singh जी इसमें हीरो हैं।
हम्म।
तो लगभग फिल्म का समझिए कि सेवेंटी एट्टी परसेंट कंप्लीट हो चुका है और जो बाकी का है वो कंप्लीट हो जाएगा दस बारह दिनों के अंदर।
Pawan Singh सर ऐसा नाम है भोजपुरी इंडस्ट्री का कि जिनके नाम से फिल्में चलती हैं, जिनके नाम से गाने चलते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब फिल्म बना रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ the mind में ये एश्योरेंस रहती है कि बड़ा स्टार है तो फिल्म चलेगी ही चलेगी।
हम्म हम्म। हाँ, ये फ़ायदा तो जितने भी बड़े स्टार्स हैं उनके साथ फिल्म बनाने में ये फ़ायदा हंड्रेड परसेंट होता है कि फिल्म जब आपका कोई स्टार कर रहा है तो एक तो मार्केटिंग में आपको प्रॉब्लम नहीं होती है, दूसरा दर्शकों में पब्लिसिटी भी बहुत ज़ोरदार की हो जाती है, तीसरी चीज़ कि अच्छे आर्टिस्ट होते हैं तो फिल्म अच्छी बनती है।
बड़ा आर्टिस्ट होते हैं तो फिल्म थोड़ी बड़ी बन जाती है, भव्य बन जाती है, तो हर एंगल पे, हर मुकाम पे फ़ायदा होता है। तो पवन जी चूँकि हमारे एक भोजपुरी के बहुत बड़े सिंगर हैं, साथ ही साथ एक अच्छे परफॉर्मर हैं, अच्छे हीरो हैं, तो उनको लेकर के जो सिनेमा बना रहा हूँ मज़ा भी आ रहा है और लोगों को पसंद भी आएगी।
तो Pawan Singh डायरेक्टर्स एक्टर हैं। अक्सर बड़े स्टार्स के बारे में ना ये कहा जाता है डायरेक्टर की सुनते उनते नहीं है।
नहीं, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो ये है कि आ, मुझे बाकी जितने जो भी आर्टिस्ट हैं जिनके साथ भी काम किया हूँ, चाहे दिनेश जी हों, चाहे खेसारी जी हों या चिंटू जी हों, उनमें से अगर कंपेयर करूँ तो किसी तरीके से भी, भी मुझे पवन जी के साथ काम करते हुए ना कोई अनकम्फर्ट हुआ, ना ही मुझे ऐसा एहसास हुआ कि किसी भी एंगल से वो कमज़ोर एक्टर हैं। तो आ, मैं आपकी इस बात को पुरजोर समर्थन करते हुए बोलूँगा कि वो एक डायरेक्टर्स एक्टर हैं बिल्कुल, और जितनी चीज़ें हम चाहते हैं उनसे करवाना वो सब कुछ करते हैं।
डायरेक्टर एक्टर हैं। हम्म।
और वो ये भी ख्याल रखते हैं कि जो हमारा डायरेक्टर सोच रहा है उनका वो ओहरा, उनका स्टारडम और उनकी जो वो मतलब जो क्या बोलते हैं हीरोइज्म जो है, फैन फॉलोइंग है, वो किसी तरह से वो उन चीज़ों को देख करके उनका डायरेक्टर थोड़ा सा डर ना जाए, सहम ना जाए, अपनी बातों को बोलते हुए थोड़ा सा उसको झिझक ना हो, तो वो इस चीज़ का भी ख्याल रखते हैं, इतना चीज़ों को स्मूथ करने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस तो ऐसा है कि वो बेहद एक डायरेक्टर को बहुत ही आदर दे करके और जो डायरेक्टर सोचता है उसको करने की कोशिश करते हैं।
सबसे बड़ी खूबी क्या लगती है आपको उनकी, कि लोग इतना ज्यादा कनेक्ट होते हैं? क्योंकि हम मान लीजिए यूट्यूब पे कोई वीडियो डालते हैं तो एकदम फैंस जो हैं पगला जाते हैं, powerstar Pawan Singh.
जी। जी जी। हम्म।
आपको एज अ डायरेक्टर पूछूंगा मैं, क्योंकि आप एज अ डायरेक्टर बहुत सारे एक्टर्स के साथ काम करते हैं और एक डायरेक्टर जिस नज़र से देखता है फैन उस नज़र से नहीं देखता, या शायद पत्रकार उस नज़र से नहीं देखता।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो एज अ डायरेक्टर आपको क्या लगता है, क्या खूबी, सबसे बड़ी खूबी है क्या?
देखिए, वो तो स्टार जब भगवान बनाते हैं किसी को तो एक स्पेशल कैरेक्टर उनके अंदर डाल के भेजते हैं कि वो लोग जब जहाँ खड़े होते हैं वहीं पे एक कोहरा क्रिएट हो जाता है।
हम्म।
कुछ तो ऐसी बात होती है कि लोग एक सेल्फी के लिए, लोग थोड़े से टच कर देने के लिए तरसते रहते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उनके अंदर ये बात है आ, जो सबको खींचती है अपनी तरफ, वो है उनकी सबसे बड़ी चीज़ है उनके उनकी गायकी।
हम्म।
और एक सुरीला आदमी आ, कोई भी हो जो संगीत सुनता हो, पवन सिंह की आवाज़ सुन करके और उनके तरफ मंत्रमुग्ध हो जाएगा। इतनी प्यारी आवाज़ ईश्वर ने दिया है। उसके साथ साथ एक संस्कार भी है उनके अंदर, क्योंकि जो संगीत से जुड़ा हुआ है उसके अंदर एक संगीत के गुरु का और लोगों का एक अपने आप संस्कार एक आता है।
बिल्कुल।
उसके तहत उनकी जो बातें होती हैं ना, वो लोगों को रिलेट करती है। ज़मीन से जुड़े हुए हैं, स्टारडम भले आज उनका बहुत ऊंचा है, पीक पे है, फिर भी वो बातें ज़मीन की करते हैं। लोगों के दुख दर्द और गांवों की बातें, छोटी-छोटी चीज़ों को वो समझने वाले लोग हैं। शायद यही सब चीज़ें हैं जो लोगों को अपने के तरफ आकर्षित करती है और उनके सिनेमा को लोग चाव से देखते हैं, उनके गानों को बहुत ही बहुत तरजीहत देते हैं, काफ़ी सुनते हैं और घर घर में, जन जन में चाहे जा रहे हैं, पसंद किए जा रहे हैं।
इस फिल्म में वो क्या नया करने वाले हैं? और इसका टाइटल मैं पूछूंगा, Sooryavansham बड़ी मशहूर फिल्म है अमिताभ बच्चन, तो आपने ये टाइटल क्यों चूज किया और इस फिल्म में Pawan Singh क्या करने वाले हैं?
जी।
और फिल्म के बारे में भी कुछ बताइए कि मतलब किस बारे में है ये फिल्म, क्या यूएसपी है इसकी?
देखिए, टाइटल जो है वो तो हर लैंग्वेज का टाइटल मिलता रहता है। जैसे अभी ये भोजपुरी में है, कोई इसी को राजस्थानी में बनाना चाहे तो Sooryavansham टाइटल राजस्थानी में भी मिल जाएगा, गुजराती में मिल जाएगा। तो लैंग्वेज वाइज चूँकि टाइटल इतना बड़ा हिट है और वो फिल्म जो Sooryavansham अमित जी के साथ बनी है वो इतनी बड़ी और इतनी भव्य फिल्म है कि उसको टीवी पे तो मतलब एक माला की तरह जपा जाता है, इतनी ज़्यादा देखी जाती है और उसके मीम्स भी बनते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तो खूब मीम्स भी बनते हैं।
तो टाइटल हम लोग के लिए थोड़ा ये प्लस मिला कि फिल्म जो है वो एक गांव की कहानी पे आधारित है और एक आम इंसान जो आम किसान जो नहीं चाहता है कि खेती गृहस्थी छोड़ करके और वो जाए खेती गृहस्थी छोड़ करके और जा करके कहीं पे मजदूर बन जाए, जिसकी नीयत है कि वो अपने खेतों में ही काम करे। और जो आज की तारीख में ऐसा हो रहा है हम लोगों के साथ कि अक्सर किसान जो हैं वो गांवों से पलायन कर रहे हैं शहरों की तरफ, और शहरों में जा कर के जिनको खेती का काम आता है वो जा कर के और काम कर कर रहे हैं मकान बनाने का, वो काम कर रहे हैं रोड बनाने का। मतलब जो किसान है वो मजदूर की तरफ परिवर्तित हो रहा है। तो क्या ऐसी चीज़ें हो रही है गांवों के अंदर? और अक्सर मैं देख रहा हूँ कि शहरों का विकास इस तरीके से हो रहा है। अब आज हम जहाँ शूट कर रहे हैं वहाँ भी ये देखने को मिला कि शहरों का विकास कुछ इस कदर हो रहा है कि गांव की जो ज़मीनें थीं अब वो ज़मीनें सब की सब शहरों में परिवर्तित हो रही हैं और खेती की जो ज़मीनें हैं उस पर लोग खरीद करके फैक्ट्रियां बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं। तो ये किसान इससे दुखी होकर के, इससे चिंतित होकर के वो सोचता है कि अगर ये पलायन जारी रहा तो एक दिन लोग अन्न के लिए तरसेंगे। तो Sooryavansham जो फिल्म है वो किसानों की समस्या को लेकर के है, पलायन की समस्या को लेकर के है और किसानों की ज़िंदगी में राजनीतिक जो जिस तरीके का हस्तक्षेप हस्तक्षेप होता है और जो होना चाहिए किसानों के लिए वो नहीं हो रहा है, इसी को लेकर के हमने Sooryavansham बनाया।
आपने मुझे टॉपिक बताया, मुझे टॉपिक बड़ा टची लगा, बड़ा अच्छा लगा, लेकिन आमतौर पे भोजपुरी फिल्मों की जो एक इमेज है वो ऐसे ही है कि मतलब अश्लील फिल्में बनाते हैं, मतलब एक मुझे लगता है एक इमेज बन गई है, लोग अंदर जाके नहीं देखते हैं कि जैसे मान लीजिए किसी चीज़ के बारे में एक परसेप्शन बना दी जाती है, तो आपको क्या लगता है कि इस परसेप्शन को तोड़ने के लिए क्या कुछ करने की जरूरत है?
जी। जी। एक तो हाँ। जी जी। जी जी जी। हाँ हाँ हाँ। देखिए, अभी जो फिल्में जिस तरीके की फिल्में बना रहे हैं सब के सब, जो भोजपुरी के डायरेक्टर्स हैं या जो निर्माता हैं, उन फिल्मों में अब वो बातें नहीं हैं जो पहले हो पहले थी। इसको नकारा नहीं जा सकता है कि भोजपुरी फिल्मों में पहले अश्लीलता के चटपटे गानों के आ, मतलब पुट्स होते थे और उनको लेकर के हमेशा हम लोग क्रिटिसाइज भी किए जाते थे।
आप मानते हैं ये होता था?
हाँ बिल्कुल सत्य है ये बात। पर अब जो जनरेशन काम कर रही है, अब जिस तरह की फिल्में बन रही हैं वो इन सब फिल्मों से परे है, वो इन सब चीज़ों से परे है ये फिल्में। अभी आपको बताऊं कि जैसे मेरी अभी फिल्म आई है एक माई, जो जियो सिनेमा पे रिलीज़ हुई है, उसको देख करके लोगों ने काफ़ी भावुक भावुक मैसेज किए।
जी।
मैंने पहले भी जो फिल्में बनाई थी, सारी फिल्मों में पिता पुत्र के रिलेशन को लेकर के, माँ बेटे के रिलेशन को लेकर के, इन सब चीज़ों को लेकर के संवेदनशील मुद्दों को उठाया था। मैंने एक फिल्म बनाई थी डमरू, और वो शिव और एक शिव के साथ आ, एक भक्त के जुड़ने की कहानी बनाई थी मैंने, और लोगों ने उतनी उसको पसंद नहीं किया। उसी बैकड्रॉप पे, सेम स्टोरी पे एक फिल्म अभी कंतारा आई थी।
हम्म, बिल्कुल।
मैंने फिल्म वो बनाई थी लगभग आज से पाँच छः साल पहले, और कंतारा पिछले साल आई थी।
हम्म,
तो कंतारा जब आती है किस दूसरे लैंग्वेज में, तो बिहार और उत्तर प्रदेश और भोजपुरी स्पीकिंग रीजन्स में भी करोड़ों करोड़ों की बिजनेस करती है।
पिछले साल आई। हम्म, बिल्कुल।
और हमारी फिल्म जब डमरू आई तो लोगों ने उस तरीके से उसको नहीं अपनाया।
हम्म,
रीज़न ये है कि लोगों को के दिमाग में छवि बनी हुई है कि भैया इनके इन लोगों की फिल्में इस टाइप की होगी। उस छवि को आज की फिल्में तोड़ रही हैं, और फिल्में नो डाउट अब बन रही हैं जो वो वो नए मुद्दों को लेकर के बन रही है, और हम लोग पूरी कोशिश में लगे हुए हैं कि जो हमारी भोजपुरी को एक नए लेवल तक ले जाएं, इसको आगे बढ़ाएं।
लेकिन पैसा निकलता कैसे है? क्योंकि थिएटर में फिल्में उतनी चलती नहीं है, थिएटर में तो हिंदी ही नहीं चल रही है, बहुत कम चल रही हैं, बीच बीच में एक आधी फिल्म आती है जो अच्छा बिजनेस करती है, बड़े बड़े स्टार्स की फिल्में नहीं चल रही हैं, तो पैसा किस तरह से निकलता है?
जी। हम्म, जी जी। जी।
डिजिटल जो युग अब शुरू हुआ है, या यूट्यूब हो गया या OTT ऐप्स हो गए, तो उनके थ्रू ही रिकवरी हो जाती है।
हाँ, बस वही एक रिकवरी का माध्यम है। आप बिल्कुल सही जगह पे उंगली रखे हैं।
हम्म।
भोजपुरी सिनेमा का ये सबसे बड़ा ये ये पहलू है उसकी रिकवरी, और हमारे बहुत आगे नहीं बढ़ पाने के पीछे भी अगर रीज़न आप पूछेंगे तो मैं यही कहूँगा कि हम लोग की जिस तरह की रिकवरी है आज की तारीख में, आज चाह के भी हम नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल नहीं कर पाते। हम चाह के भी अभी भी हमारी सिनेमा जो है वो आ, आपका जो नए नए जो टेक्निक्स आए हुए हैं, नए कैमराज आए हुए हैं, नए इक्विपमेंट्स आए हैं, उन सब चीज़ों को, नए लाइट्स आए हैं, उन सब चीज़ों को हायर नहीं कर पाते। जो आज भोजपुरी सिन, हिंदी सिनेमा को प्राप्त है, जो तमिल सिनेमा को प्राप्त है, तेलुगु सिनेमा को प्राप्त है, और हमारा प्रोड्यूसर भी वहाँ आकर के एक उस जगह का आकर के अपने आप को कमज़ोर महसूस करने लगता है, क्योंकि वो पैसे तो लगाने को तैयार है पर पैसे आने का कोई रास्ता भी तय नहीं, रिकवरी का रास्ता तय नहीं है।
आने का रिकवरी नहीं है, रिकवरी नहीं, वही वही वही।
और रिकवरी का रास्ता यही है कि उसको यूट्यूब पे फिल्में जो देखी जाती है, मतलब डिजिटल जैसे चल पाए, और डिजिटली भी भोजपुरी फिल्मों को वो भले क्या कमाती हैं क्या नहीं कमाती हैं, पर वो प्रोड्यूसर तक वो पैसे नहीं पहुंच पाते, क्योंकि वो तो बेचारा एक अमाउंट है जिसमें उसको फिल्म को बेच देता है।
राइट राइट।
और फिर अब क्या रिकवरी होगी ये डिपेंड करता है कि फिल्म का कंटेंट कैसा है, और अगर अच्छी होती है तो भी प्रोड्यूसर तक नहीं पहुंचता, क्योंकि उसने तो पहले ही अपना राइट बेच बेच दिया है।
अच्छा, आप कहीं ना कहीं ऐसी फिल्में बनाते हैं जो फैमिली ओरिएंटेड होती हैं, जो क्लीन फिल्में होती हैं, तो आपको कभी-कभी नहीं लगता, कभी कभी दुख नहीं होता कि यार मैं हिंदी सिनेमा में, बॉलीवुड में जाके फिल्म बना लेता, छोटी फिल्म बना लेता, मतलब जिस तरह का सेंसिबल सिनेमा आप बनाते हैं, आ, कभी दुख नहीं होता कि वहीं जाके बना लेता यार, कि यहाँ पे मतलब जो सिचुएशन इंडस्ट्री की चल रही है।
जी जी। जी जी। बिल्कुल, सत्यता पूछेंगे तो हर आदमी के दिल में ये लालसा होती है कि अपनी ज़िंदगी में एक नए मुकाम के तरफ जाए, बड़े मुकाम के तरफ जाए। हिंदी सिनेमा हमारे भोजपुरी सिनेमा के ऊपर है, वो एक नया मुकाम है।
जी।
और जिस जो आदमी भी भोजपुरी में बहुत अच्छा करता है या फिर उसका कुछ दायरा बड़ा हो जाता है और उसको अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वो जरूर हंड्रेड परसेंट वो हिंदी में जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि वहाँ पे बजट है, वहाँ पे एक्सपोजर बड़ा है, लोग ऑडियंस आपके ज़्यादा हैं। पर भोजपुरी सिनेमा बनाते हुए इस चीज़ की कभी भी मलाल नहीं होती है दिल में कि हम ये फिल्म भोजपुरी में क्यों बना रहे हैं, हिंदी में क्यों नहीं बना रहे हैं। इसके पीछे रीज़न ये है कि जिस तरीके का कथानक, जिस तरह का परिवेश और जिस तरह की चीज़ें मैं पकड़ता हूँ अपने सिनेमा में, जो आपने कहा कि सिनेमा मेरा जो होता है वो थोड़ा सा रूट से रिलेटेड होता है, सेंसिटिव होता है, फैमिली ओरिएंटेड होता है।
सेंसिटिव होता है, रूट्स फैमिली ओरिएंटेड होता है। हम्म
तो मैं अपनी अपनी ज़िंदगी जो गुजारा हूँ वो गांव में गुजारा हूँ, परिवार के बीच में गुजारा हूँ, अपनों के बीच में, पिता पुत्र का, मेरे खुद अपने पिता से मेरा रिलेशन, मतलब एक दोस्त से भी ऊपर बोलूँ तो मैं एक महबूब का था।
अच्छा।
मैं अपने पिता को अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा प्यार किया।
और अब नहीं रहे वो, 2019 में भगवान के घर चले गए वो। पर मैंने अपनी ज़िंदगी में उनसे ज़्यादा प्यार किसी को नहीं किया, ना अपने बच्चों को, ना अपनी माँ तक को मैंने उतना प्यार नहीं किया जो मैं अपने पिताजी को प्यार करता था। तो उस रिलेशन को लेकर के मैंने पहले एक फिल्म बनाई, जो पहली फिल्म मेरी थी मेहंदी लगा के रखना, मैंने अपने पिताजी के लिए ही वो फिल्म बनाई।
अच्छा।
और पिताजी मेरा उस समय उस समय मेरे पिताजी जिंदा थे, तो उन्होंने देखा वो फिल्म और बहुत आशीर्वाद दिए। यहाँ तक कि उसमें जो जिन्होंने चरित्र निभाया था उनका गेटअप वेटअप सब मैंने अपने पिताजी का दिया था।
हम्म। ओह।
तो चूंकि गांव से रिलेटेड हूँ और परिवार से रिलेटेड हूँ, आज भी परिवार, माँ और बड़े भाई भाभी, यही लोग पूरी ज़िंदगी है, यही मेरी सब कुछ है।
हम्म।
तो इन्हीं लोगों से रिलेटेड और गांव की कहानियाँ और जिन कहानियों को देखते आया हूँ उन्हीं को पोर्ट्रे करने की कोशिश करता हूँ।
आपने बचपन में ही सोचा था डायरेक्टर बनूंगा या कुछ और बनना था?
नहीं, बचपन में तो पढ़ाई बहुत तगड़ी की है और फिर इंजीनियर बनने की, आईआईटी करने का सोचा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत अच्छे मार्क्स से पास भी हुए, आ, तो टेंथ किया, फिर ट्वेल्थ किया, फिर मुंबई में आकर के और ग्रेजुएशन की पढ़ाई करनी चालू की, आईआईटी की तैयारी करना चालू किया, फिर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग किया।
हम्म। वो।
और इंजीनियरिंग करते करते हमारे गुरुजी, जब स्कूल में पढ़ते थे तभी वहीं से गाने का शौक था, तो गाना गाते थे। फिर यहाँ पे आए तो एक गुरुजी मिले, उनसे मैंने गाने का संगीत संगीत का शिक्षा लेना चालू किया और संगीत ही में ऐसा रुचि जमा कि फिर मैं गाने गाने ही लगा।
हम्म। ओ।
और वो गाने की गायकी में, लेकिन गायकी बहुत कुछ अच्छा नहीं हो रहा था गायकी में।
गाने आपने हिंदी गाए, भोजपुरी गाए?
हिंदी भी गाए, भोजपुरी भी गाए, आपका कुछ बड़ी फिल्मों के लिए भी गाया और टी सीरीज़ के कैसेट्स के लिए भी भजन वगैरह गाए सब।
हिंदी भी गाए, भोजपुरी। हम्म। अच्छा।
फिर गाने गाते गाते एक दिन एक दोस्त के थ्रू अपॉर्चुनिटी मिल गई, एक संतोष मिश्रा करके हैं, वो भोजपुरी में कहानियाँ लिखते हैं, अब डायरेक्टर भी हैं वो। तो उन्होंने और ये अपॉर्चुनिटी दिया कि एक म्यूज़िक करना है ऐसा ऐसा। तो मेरे पास कुछ गाने थे, मैंने वो गाने सुना दिए। गाने सुना दिए तो उन्होंने बोला कि तुम म्यूजिक करेगा क्या इसका। तो मुझे म्यूजिक का कुछ पता ही नहीं था, मैं जानता ही नहीं था कि म्यूजिक कैसे किया जाता है। पर एक दो म्यूजिक डायरेक्टरों के साथ जो रहा था तो हिम्मत थी, बस ऐसे ही हिम्मत करके मैंने म्यूजिक डायरेक्शन चालू कर दिया। और ईश्वर की कृपा और सबका आशीर्वाद ऐसे मिला कि वो फिल्म म्यूजिकली बहुत बड़ी हिट हो गई।
ओके।
वो फिल्म का नाम था निरहुआ रिक्शा वाला।
ओह, तो बहुत बहुत सुपरहिट फिल्म निरहुआ की, मतलब मुझे लगता है कि निरहुआ के, के करियर की भी सबसे बड़ी हिट रही है उनकी।
बहुत बहुत सुपरहिट फिल्म हुई, सबसे बड़ी सुपरहिट फिल्म, हाँ, करियर की, आ, करियर की सबसे बड़ी और पहली वो सबसे बड़ी फिल्म जो जिसको मतलब वो फिल्म हिट हुई और हिट होने के बाद सब कुछ बहुत अच्छा होने लगा।
हम्म।
फिर म्यूज़िक का काम लगातार फिल्में एक के बाद एक फिल्में म्यूज़िक, और जो म्यूज़िक कर रहे थे सब फिल्में म्यूज़िकली पूरा बिहार उत्तर प्रदेश में हमारे गाने बजे जा रहे थे। फिर करते करते आ, एक वक्त ऐसा आया कि जब लगा कि अब ब्रेन को जो और थोड़ा एक्सपोजर चाहिए, जो चीज़ें सोचता था तो कहानियाँ सोचता था, कहानियाँ लिखता था, और इन कहानियों के बीच में अपने आप को ढूंढने लगा कि क्या मैं भी डायरेक्शन कर सकता हूँ, कुछ बना सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो कहानियाँ लिखता था, कहानियाँ सोचता था, तो इन्हीं के बीच में मैं सोचने लगा कि क्या मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ, ऐसा कुछ बना सकता हूँ। और एक और दोस्त मिले, अवधेश मिश्रा, उन्होंने बड़ा सहयोग किया मेरा, मशहूर विलेन, वो मेरे परम प्रिय।
हम्म। बड़े मशहूर विलन है। मैंने किया किया उनका इंटरव्यू किया और उस इंटरव्यू में आपका ज़िक्र भी हुआ था।
हाँ हाँ, देखिए तो मेरी इंटरव्यू में उनका जिक्र हो रहा है।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
तो अवधेश मिश्रा जी फिर उन्होंने बोला कि बाबा आप डायरेक्शन के, मैं कहानियाँ सुनाता था, मैं उनके साथ शिरडी हम लोग जाते थे, चार पांच दोस्त थे, एक के के गोस्वामी जो जो हैं वो थे, छोटे छोटे वाले, हाँ हाँ, तो के के गोस्वामी, मैं, एक प्रिंस और अवधेश मिश्रा, हम लोग चार आदमी जाते थे शिरडी।
हम्म। जो छोटे वाले हैं उनका भी इंटरव्यू कर चुका हूँ। जी।
तो रास्ते में मैं उनसे नरेट करता था, स्टोरी सुनाता था।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो बोले कि बाबा जिस तरीके से आप कहानियाँ सुनाते हो ना, आप फिल्म डायरेक्ट करो। मैं बोला अरे महाराज डायरेक्शन का डी नहीं आता है मुझे, कभी मैं गया नहीं सेट पे, कुछ जानता नहीं, मैं कैसे डायरेक्शन करूँगा।
हम्म हम्म
तो नहीं बाबा आप आप कर सकते हैं, एक बार आप कोशिश करिए। तो हमने कहानी लिखना चालू किया, कहानी लिखना चालू किया तो स्टोरी बनी हमारी। स्टोरी बना करके फिर हम Producer ढूंढने लगे। अब अवधेश जी ने एक तरीके से बहुत सी जगहों पे Producer के लिए कोशिश किया। एक तरह से जैसे बिल्ली अपने बच्चे को घर घर घुमा करके और चाहती है कि कैसे रोटी निकाल, कैसे खाना ले, कैसे, तो बिल्ली का काम मतलब अवधेश जी ने किया।
हम्म हम्म हम्म
मुझे एक एक प्रोड्यूसरों के घर पे ले ले जाकर मेरे लिए उन्होंने रिक्वेस्ट किया, सबसे आ, सब हाथ जोड़ा कि प्लीज़ आप एक फिल्म दीजिए, ये डायरेक्ट करेंगे, ये डायरेक्ट करेंगे, मिश्रा जी बहुत अच्छे। पर किसी ने भरोसा नहीं किया उन चीज़ों को लेकर के कि ये म्यूजिक डायरेक्टर है कैसे करेगा, ये तो डायरेक्शन में सब जानते थे कि म्यूजिक डायरेक्टर बड़ा है, पर डायरेक्शन कैसे करेगा। फिर एक अनंजय रघुराज जी, उन्होंने पहली बार यकीन किया। उनके साथ मैंने एक फिल्म पटना से पाकिस्तान करके फिल्म थी, उसमें म्यूज़िक दिया था।
हम्म।
और म्यूज़िक के दौरान जब मैं उनको बताता, इन लोगों को बताता था कि यार ये सिचुएशन का ऐसे करना है, इसको ऐसे करना, फिल्माना, तो अनंजय जी को लगा कि आ, ये आदमी जो है इसमें बात है, ये कर सकता है।
कुछ बात है इसमें, डायरेक्ट कर सकता हम्म।
उन्होंने एक फिल्म की कहानी वगैरह प्लान हम लोगों ने करना चालू किया।
हम्म।
फिर एट वंस उन्होंने ये बात बोली कि अवधेश जी ने, उसमें आए अवधेश जी, अवधेश जी बोले कि वो कहानी जो है जो आप हर जगह लेके घूमते हैं, वो कहानी क्यों नहीं बनाते।
हम्म।
और फिर मैंने वो फिल्म खेसारी लाल यादव को सुनाई और खेसारी जी ने यकीन किया इस बात पे कि मैं डायरेक्ट कर सकता हूँ। एक म्यूज़िक डायरेक्टर होने के बावजूद भी उन्होंने मेरे ऊपर भरोसा जताया और एक तरीके से उन्होंने ये भी किया कि कहानी सुने जब वो तो अपने मम्मी और पापा को बिठाए साथ में, अपने माई बाबूजी को।
अच्छा।
उनके बाबूजी बैठे हुए हैं, उनकी महतारी माई बैठी हुई हैं और बोले लोग कि तो भैया आप कहानी सुनाइए। और मैंने कहानी सुनाई। कहानी सुनाने के बाद ना उनके बाबूजी पूरा रोने लगे और मैं तो चला गया।
हम्म।
खेसारी जी ने बोला कि मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा वक्त दीजिए मुझे। तो हमने सोचा कि पता नहीं हाँ बोलेंगे ना बोलेंगे। उनके दिमाग में भी ये बात थी कि यार म्यूजिक डायरेक्टर हैं, पर उनके बाबूजी ने उनको बोला कि बेटा और कोई सिनेमा करना ना करना, ये सिनेमा तुम जरूर करना।
अच्छा।
और फिर उन्होंने फिल्म की वो मेहंदी लगा के रखना,
वो भी ज़िक्र करते हैं इस फ़िल्म का, मेरे ख्याल से मैंने उनसे बात की थी, तो उन्होंने खास तौर पे इस फ़िल्म का ज़िक्र किया था।
और हाँ जी जी जी, तो वो फिल्म फिर हम लोगों ने किया और वो फिल्म बहुत बड़ी हिट हुई। और उससे फिर अब एक म्यूजिक डायरेक्टर जो पहली बार म्यूजिक किया था और उसका दुकान चल पड़ा म्यूजिक डायरेक्शन में, वैसा ही एक पहली फिल्म किया और ये फिल्म <coughs> इतनी बड़ी हिट हुई कि फिल्मों का दुकान चलना चालू हो गया।
हम्म। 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 तो कहीं ना कहीं खेसारी लाल के पिताजी का जो है इसमें, और मेरे ख्याल से वो फ़िल्मी आदमी नहीं है, उन्होंने उस चीज़ को शायद महसूस किया।
बस बहुत बड़ा योगदान है। हाँ, वो फिल्म ही नहीं है, बिल्कुल फिल्म ही नहीं है, वो बिल्कुल जिनमिन गांव के और एक निश्चल इंसान है।
हाँ, उन्होंने तो एक हम्म, बिल्कुल। हम्म, तो अगर उन तक, उनके दिल को वो कहानी छुई, तो इसका मतलब इसीलिए बाकी लोगों के दिलों को छुई।
हाँ, उनके उनके दिल को छुई, उनकी माता जी के दिल को छुई और उन दोनों ने आशीर्वाद दिया और शायद उन्हीं दोनों के आशीर्वाद की वजह से फिल्म ने बहुत अच्छा बिजनेस किया और बहुत आज भी उसको मतलब मेरी अगर सर्वश्रेष्ठ फिल्मों में नाम आता है तो उसका आता है।
हम्म।
और जबकि पहली फिल्म थी और उसके पहले मैं कुछ नहीं जानता था डायरेक्शन के बारे में, कुछ पता नहीं था, पर यह पता था कि जो चरित्र हैं वो कैसे एक्टिंग करेंगे और वो करेंगे तो कैसा दिखेगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आज भी टेक्निकली मैं ज़्यादा चीज़ों में नहीं घुसता हूँ, घुसता हूँ कि संवेदनाएं जो मैं दिखाना चाहता हूँ लोगों को, जो ह्यूमन वैल्यूज़ या हृदय की बातें या गीत या संगीत जिस जो लोगों की हृदय में मैं डालना चाहता हूँ वो डाल पा रहा हूँ कि नहीं। और इसको अगर करने में थोड़ा बहुत कामयाबी मिलती है तो दर्शक उसको प्रशंसा करते हैं।
हम्म। बिल्कुल मिलती है सर। मैं तो मतलब जितना मैंने भोजपुरी सिनेमा को कवर किया है, मैं जाता हूँ तो अक्सर आपसे मुलाकात होती है और मतलब मुझे लगता है इसी तरह और, और जहाँ भी सुनते हैं मतलब आपके लिए ऐसा ही सुनते हैं कि आप जो सिनेमा बनाते हैं बड़ा क्लीन बनाते हैं, बड़ा सेंसिटिव बनाते हैं, बड़ा फैमिली ओरिएंटेड बनाते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
तो इसी तरह का सिनेमा बनाते रहिए।
जी जी।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank जी।
Sooryavansham बहुत बड़ी हिट हो, जो कहीं ना कहीं भोजपुरी इंडस्ट्री को एक ज़रूरत भी है, मैं कहूँगा कि एक बूम की, तो वो मिले और उम्मीद करते हैं कि अगले फिर से किसी सेट पे मुलाकात होगी आपसे।
Thank you thank जी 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 बिल्कुल। बस जी thank you sir. बिल्कुल sir.
Thank you so much sir.